आज ही डाउटनेट आप डाउनलोड करें डाउटनेट पर होगा अब आपके सभी Maths, Chemistry, Physics और Biology डाउट्स का सफाया बस अपने Question की Photo खीचो उसे Crop करो और तुरंत वीडियो सिलीशन पाओ डाउनलोड नाओ इसे कुछ cells होते हैं वो जो की उस टाइम पर ना leaf बनाते हैं और ना stem बनाते हैं और वो क्या करते हैं वो अलग से एक छोटा structure बनाके यहां पर रह जाते हैं और जो ना ही शूट में और ना ही leaf में ट्रांसफॉर्म होता है और ऐसे structure को क्या कहा जाता है यह पूछा क्या है तो चले देखते हैं कि ऐसे structure को क्या कहा जाता है पहला है axillary bird axillary bird जो होते हैं यह एक छोटा small structure होता है जो की पाया जाता है leaf के उपर यानि pitiole के पास और यह एक ऐसा छोटा structure form करते हैं जो की क्या करते हैं यह लोग emergency condition में shoot form करते हैं या फिर modification में काम आते हैं जैसे tendril modification जो की climbers में पाये जाते हैं और यही चीज़ axillary birds में axillary birds का काम होता है कि वो future sustain करता है और यह क्या करता है यही वो cell है जो की left behind हो जाता है shoot epical meristem से और यह अलग से एक cell बना के रख देते हैं इसलिए जो हमारा correct option हो जाएगा वो हो जाएगा axillary bird next है secondary meristem secondary meristem जो है यह provide करता है secondary growth और जिसके वज़े से जो thickness है वो provide होता है secondary meristem से यानि जो growth के structures होते हैं जो की elongation होते हैं side by side वो सारे secondary meristem का का काम होता है next है lateral meristem तो यह भी क्या करते हैं यह भी plant को growth ही provide करते हैं और यह भी एक secondary tissue है और यह बनता है cambium से जो की secondary tissue में यानि की growth में बहुत काम आते है cambium या फिर cork cambium तो हमारा correct option क्या हो जाएगा हमारा correct option हो जाएगा axillary bird जो की according to the question सबसे जादा perfect match होता है इसलिए हम लोग first option को ही टिक कर लेंगे Classics to 12 से लेके NEED IIT जेही means और advance के लेवल तक 10 मिलियन से जादा students का भरोसा आज ही डाउनलोड करे doubtnet आ या WhatsApp कीजिए अपने doubts 8400 400 400 अपर